आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।
तीन भुवन में सार बीत राग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिवकार नमः त्रियोग संभारी के। बोले देवादिदेव श्री चंद्र प्रभु भगवान की जय। बोले देवादिदेव श्री पार्श्वनाथ भगवान की जय। बोले आचार्य चार्य चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय। बोले आचार्य रत्न एक सौ आठ श्री अजित सागर जी महाराज की जय। गुरुवर आचार्य कल्प एक सौ आठ श्री सन्मति सागर जी महाराज की जय। बोले जैन धर्म की जय। दौलत राम जी ने छह ढाला में लिखा है, जे त्रिभुवन में जीव अनंत, सुख चाहे दुख ते भयबंत। संसार के जितने भी प्राणी हैं, चाहे वो एक इंद्री हो, विकलत्रय हो अथवा पंचेंद्री हो, प्रत्येक प्राणी सुख को चाहता है और दुख से दूर रहना चाहता है। परंतु सुख कब मिलेगा हमें? सुख के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? व्यवहार में भी अगर आप सुख चाहते हैं तो उसके लिए आपको परिश्रम करने की अति आवश्यकता है। जब तक परिश्रम नहीं करोगे, परिश्रम के बिना धन नहीं मिलेगा और धन के बिना इंद्रिय सुख नहीं मिलता। और इंद्रिय सुख के साथ साथ हमें आत्म सुख की भी साधना करनी होगी, क्योंकि इंद्रिय सुख तो क्षणिक है, एक क्षण में दिखाई देता है, दूसरे क्षण समाप्त हो जाता है। परंतु क्षण भंगुर जीवन की कलियां, कल प्रात समय में खिली ना खिली। उदिया चल की सूची शीतल मंद, सुगंध समीर मिली ना मिली। कली काल कुठार लिए फिरता, तन नर्म से चोट झिली ना झिली। भजले प्रभु नाम अरि रसना, कल प्रात समय में हिली ना हिली। किसने देखा कि प्रातःकाल होगा, मानव का जीवन तो क्षण भंगुर है, जल के बुद बुदे के समान है, क्योंकि एक क्षण दिखाई देता है, दूसरे क्षण समाप्त हो जाता है। उसी प्रकार ये पंच इंद्रिय के भोग एक क्षण के लिए होते हैं, दूसरे क्षण में समाप्त हो जाते हैं। परंतु मानव इंद्रिय भोगों के लिए रात दिन 24 घंटे दौड़ता रहता है। जिस प्रकार पूरब में जाने वाला व्यक्ति परछाई उसके पीछे होती है, परंतु पूरब में सूर्य उदय होता है, जो पश्चिम में चलता है तो उसकी छाया पहले आगे होती है, तो वो दौड़ता रहता है उस छाया को पकड़ने के लिए, लेकिन उसको छाया मिल सकती नहीं। लेकिन वही बारह बजने के बाद क्या होता है, वो छाया उसके पीछे चली जाती है। फिर वो छाया दौड़ती है आपके पीछे कि मैं इसे पकड़ लूं, लेकिन ये संसार है, न आगे की न पीछे की, कोई भी चीज़ आपको पकड़ने वाली नहीं है, सब बहुत दूर है। आज मुक्ति को मानव चाहता है कि मुझे मोक्ष मिल जाए, लेकिन कैसे मिलेगा? मोक्ष पाने के लिए भी हमें उस सुख की आवश्यकता है जो आत्म को हित है सुख, आकुलता बिन कहिए। आत्मा का सुख आकुलता से रहित होगा। जहाँ आकुलता है वहाँ कहीं सुख मिलने वाला नहीं है, और वह सुख कब मिलेगा? जब तक आप देव साध गुरु की भक्ति नहीं करोगे। क्योंकि व्यवहार सम्यक दर्शन हमारे देव साध गुरु की भक्ति, उनके प्रति श्रद्धा और उनके प्रति भावनाएं जब तक हमारे अंदर जागृत नहीं होगी तब तक सम्यक दर्शन हो नहीं सकता। और सम्यक दर्शन के बिना ज्ञान और चारित्र बेकार है, कोई फल नहीं देगा। कितना भी आप ग्यारह अंग दस पूर्व के पाठी बन जाओ, लेकिन वह ज्ञान भी आपका मिथ्यात्व ही कहलाएगा। गौतम गणधर को बहुत ज्ञान था, ज्ञान के अंदर मर्द था वो कि मेरे समान इस भारत भूमि पर कोई भी ज्ञानी नहीं है। परंतु वो ज्ञान क्या था उसका? मिथ्या ज्ञान था। इंद्र ने भगवान की वाणी छाछठ दिन तक जब महावीर भगवान की वाणी नहीं खिली तो इंद्र को चिंता लगी कि भगवान की वाणी क्यों नहीं खिल रही है, क्या बात है। देखिए, बिना पुण्य के इंद्र भी कुछ नहीं कर सकता है। इंद्र को अवधि ज्ञान था, लेकिन कब से उसे मालूम हो जाना चाहिए था, लेकिन जब समय आता है तभी कार्य की सिद्धि होती है। इंद्र ने विचार किया कि भगवान के समोषण में गणधर नहीं है। भगवान की वाणी दो के सामने खिलती है, या तो गणधर हो या फिर चक्रवर्ती हो।
गणधर नहीं भी है और चक्रवर्ती ने अगर प्रश्न किया तो भगवान की वाणी खिल सकती है। भगवान आदिनाथ के समय कोई गणधर नहीं था, लेकिन भरत चक्रवर्ती ने प्रश्न किया और भगवान की वाणी खिल चुकी थी। गणधर तो दोपहर में हुए थे, लेकिन भगवान महावीर के समोषण में न गणधर थे और न चक्रवर्ती था, इसलिए भगवान की वाणी छाछठ दिन तक नहीं खिली। और जब इंद्र को अवधि ज्ञान से मालूम पड़ा कि जब तक गणधर नहीं बन सकेगा कोई भी, तब तक भगवान की वाणी नहीं खिल सकेगी, तो इंद्र गौतम जी के पास पहुंचा और उनसे कहा, वृद्ध का रूप लिया, लकड़ी हाथ में, शरीर हिल रहा, फिर भी धीरे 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 गौतम के पास पहुंच गए और उनसे कहा, मेरे गुरु तो मौन ले रखा है और मेरी एक अभिलाषा है, एक पंक्ति है, उसका अर्थ मुझे आपसे पूछना है, उसका अर्थ मुझे बताइए, क्योंकि मेरे तो गुरु जो हैं वे मौन लेकर के बैठे हुए हैं। उनने कहा कि बोलिए क्या है आपकी बात, मैं आपको उसका उत्तर दूंगा। जब इंद्र ने दो लाइन पढ़ी, त्रैकालम द्रव्य षटकम नवपद सहितम द्रव्य ज्ञान दर्शन चारित्र व्रत समिति ज्ञान दर्शन चारित्र, ये सारी चीज़ें गौतम ने जब उन, इंद्र ने जब गौतम के सामने कही तो उनने कहा मैं ये सब जानता हूँ। काल तीन होते हैं, द्रव्य छः होते हैं, पदार्थ नौ होते हैं, व्रत पाँच होते हैं, ज्ञान पाँच होते हैं, चारित्र तेरह होते हैं, ये सब मैं जानता हूँ। लेकिन अगर इसने और आगे प्रश्न कर लिया कि द्रव्य का क्या अर्थ होता है, द्रव्य क्या करते हैं, उन द्रव्यों से हमें क्या लाभ होगा, तो मैं इसका उत्तर नहीं दे सकता। तो उनने कहा, ना तो कह नहीं सकती थी कि मैं नहीं जानता, इसलिए उनने कहा इतने बड़े गूढ़ प्रश्न का उत्तर मैं तुझे देने से क्या फायदा होगा, तेरा शरीर तो हिल रहा है, आज नहीं कल चला जाएगा, मैं ये तेरा प्रश्न का उत्तर तेरे गुरु को ही दूंगा। इंद्र ने तो सोचा ही था कि गौतम कैसे भी भगवान महावीर के समोषण में पहुंचे। उनने कहा तथास्तु, मेरे साथ चलिए, मैं अपने गुरु के पास आपको ले चलता हूँ। देखिए गौतम साथ हुआ और इंद्र के साथ चला। जब समोषण में पहुंचा तो आप देखिए मानस्थान तीर्थंकर से बारह गुणे ऊंचे होते हैं। उन मानस्तंभ को देखने के साथ ही सारा मान समाप्त हुआ।
और जैसे ही समोषण में पैर रखा, भगवान के दर्शन बहुत दूर से हुए, पास से नहीं, दूर से देखने मात्र से क्या हो गया? सम्यक की प्राप्ति हो गई, मिथ्या तो नष्ट हो गया। मान तो नीचे मानस हमको देखने से समाप्त हो गया था, लेकिन जो मिथ्यात्व था वह भी समोषण में पैर रखते ही समाप्त हुआ। सम्यक्त को ग्रहण किया, भगवान की तीन प्रदक्षिणा दे करके नमस्कार किया और भगवान के कारण से वैराग्य की जागृति हो गई। सोचिए, इस प्रकार के मानव भी जो मान से भरे रहते हैं, उनका भी मान तीर्थंकर के सामने काम नहीं करता है। और भगवान के समोषण में कपड़े खोल के दीक्षा दी और एक अंतर्मुहूर्त उनने ध्यान लगाया कि मन पर ये ज्ञान हो गया। इंद्र को पता चला कि मन पर ये ज्ञान गौतम को हो चुका है और उठा गणधर की स्थापना करी और भगवान की वाणी खीर चुकी। अब सोचिए, सुख कब मिलेगा हमें? जब तक हम देव सार गुरु के प्रति भक्ति भावना श्रद्धा जागृत नहीं करेंगे तब तक सम्यक तो होगा नहीं, और जब तक सम्यक नहीं है तब तक संसार कभी हमारा छूट सकता नहीं है। एक उपशम सम्यक होता है, कितना? एक अंतर्मुहूर्त के लिए। एक उपशम सम्यक होता है एक अंतर्मुहूर्त के लिए। वह अंतर्मुहूर्त के अंदर सारे संसार को काट करके अर्ध पुद्गल परावर्तन काल शेष रह जाता है और सारा संसार उसका नष्ट हो जाता है। तो संसार नष्ट करने के लिए क्या होगा? सम्यक की प्राप्ति करना होगा। मोक्ष महल की प्रथम सीढ़ी याबिन ज्ञान चरित्र। मोक्ष महल में चढ़ने के लिए सबसे पहली सीढ़ी हमारा सम्यक दर्शन है। तो सम्यक दर्शन प्राप्त होगा तो मानव को सुख ही सुख है, कहीं दुख हो ही नहीं सकता, क्योंकि सम्यक दर्शन एक मानव के मन की पवित्रता है। तो जहाँ मानव के मन में पवित्रता है वहाँ दुख का क्या कारण है। इसलिए सुख को प्राप्त करने के लिए ये सारी चीज़ें आपको भगवान की भक्ति करनी होगी। जब तक आप भगवान के चरणों तक नहीं पहुंचोगे तब तक सुख मिल सकता नहीं है। देखिए, आप घर से घबराते हैं, घर के अंदर कोई भी अगर हमारे मन को अशांति करने वाला वातावरण हो जाता है तो क्या सोचते हैं, चलो थोड़ी देर मंदिर में चलते हैं, स्वाध्याय करेंगे, इस घर के झंझट से छूटेंगे।
तो मंदिर में जाने के बाद क्या होता है? शांत हो जाता है, शांति मिलती है। चाहे आप जाप करो, चाहे स्वाध्याय करो, चाहे पूजा करो, चाहे भगवान का पाठ करो, अभिषेक करो, इनसे क्या होगा? आपके मन को बहुत शांति मिलती है और जहाँ शांति है वहीं सुख होता है। इसलिए दुख से बचने के लिए हमें इन्हें शांति के साधनों को जोड़ना पड़ेगा। अब आप सोचिए दुख कैसे मिलेगा? दुख क्यों होता है? इन दुख के साधनों को हम क्यों जोड़ते हैं? प्रत्येक मानव सोचता है मुझे स्वर्ग जाना है। प्रत्येक मानव सोचता है अपने जीवन में कि मर के कहाँ जाना है, बोले मुझे स्वर्ग जाना है। लेकिन स्वर्ग जाने के लिए आपको क्या करना होगा? स्वर्ग जाने के लिए रात्रि भोजन का त्याग करना पड़ेगा, देव दर्शन करना पड़ेगा, अभक्ष का त्याग करना पड़ेगा। आलू, प्याज, लहसुन, ये सब क्या चीज़ें हैं हमारी जो रात्रि भोजन त्याग नहीं करता, आलू का त्याग नहीं करता, अभक्ष पदार्थों का त्याग नहीं करता, मधुमांस का त्याग नहीं करता, वो मानव स्वर्ग कैसे जा सकता है? तो सुख कैसे मिलेगा? ये दुख के साधन सारे हम जोड़ते रहते हैं। बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से खाएं? जिसके बीज डालोगे वही फल प्राप्त होगा। जिसका बीज ही नहीं है आपके पास तो फल कहाँ से मिलेगा? उन फल को प्राप्त करने के लिए हमें अच्छे से अच्छे जमीन को देखनी होगी और अच्छा से अच्छा बीज लाना होगा और अच्छे से अच्छे बारिश की कामना करनी पड़ेगी। ये सारी चीज़ें जब हमें मिलेगी तभी हमें सुख प्राप्त हो सकता है। उस सुख को खोजने के लिए आप सोचिए, स्वर्ग में सुख है आपको? है? स्वर्ग सोचते हो कि मुझे स्वर्ग मिल जाए, लेकिन स्वर्ग में सुख है क्या? अगर स्वर्ग में सुख होता तो स्वर्ग से मानव को, स्वर्ग से देवों को मानव गति में क्यों आना पड़ता? स्वर्ग में रहने वाले भी देव सोचते रहते हैं कि हे भगवान, ये स्वर्ग हमारा कब छूटेगा, कब मानव जीवन धारण करेंगे और कब हम व्रत संयम की साधना करते हुए अपने निर्वाण पद को प्राप्त होंगे। हर समय सोचता रहता है। सोचिए, आप सोचते हैं स्वर्ग में सुख है, स्वर्ग में भी आपको बहुत सारा दुख है। मानसिक दुख वहाँ इतना है कि मानव एक क्षण के लिए भी शांति प्राप्त नहीं कर सकता है। सौधर्मेंद्र की सभा में जब सारे देव पहुँचते हैं और सौधर्मेंद्र उन्हें आज्ञा करता है कि तुम पालकी बन के आओ, हाथी बन के आओ, घोड़ा बन के आओ और नृत्यकारणी बन करके आओ। सोचिए आप, उस घोड़े पर, उस हाथी पर, उन पालकी पर कौन बैठता है? वहाँ कोई घोड़ा हाथी नहीं है, ये देव ही हाथी घोड़ा बन के आते हैं और उनके ऊपर सवारी देव करते हैं। सौधर्मेंद्र पालकी में बैठता है और चार इंद्र उस पालकी को उठाने वाले होते हैं। सोचिए, पुण्य के बिना देवगति नहीं मिलती, लेकिन देवगति में भी बहुत सारे देव ऐसे हैं कि सौधर्मेंद्र की सभा में नहीं जा सकते और सौधर्मेंद्र की आज्ञा के बिना हाथी घोड़ा बनना ही पड़ेगा। तो ऐसी अगर देव पर्याय भी हमें मिल गई तो वहाँ कौन सा सुख मिलेगा आपको? छोटे देव बड़े देवों के आभूषणों को देखकर, उनके वस्त्रों को देखकर, उनके सड़क की शरीर के चमक को देख करके रात दिन झूठते रहते हैं, रात दिन रोते रहते हैं कि हे भगवान, हमने ऐसा पुण्य नहीं किया। तो इस आज्ञा का हमें पालन करना होता है। जब तक इस प्रकार की भावनाएँ हमारे में नहीं आएगी तब तक वहाँ भी आपको सुख मिलने वाला नहीं है। मानो तो बहुत है, आपने देखा शिखर जी के पहाड़ पे जाते हो, आप डोली पे बैठते हो और वो उठाने वाले भी मानव ही होते हैं। इसी प्रकार देवों में भी आपको कहीं भी सुख नहीं मिल सकता है। मानसिक दुख प्रत्येक देव के साथ रहता है। सौधर्मेंद्र को आप सोचते हो कि बहुत सुखी है, बहुत सुखी है, लेकिन नहीं, जब देवांगनाओं का वियोग होता है तो उसे भी मानसिक दुख बहुत ज़्यादा होता है, आपसे भी बहुत ज़्यादा। और जो मिथ्या दृष्टि देव है वहाँ पर, छः महीने पहले उनके गले की माला मुरझा जाती है और उन्हें मालूम हो जाता है कि मुझे अब छः महीने के बाद यहाँ से मरना होगा। तो जिसको ये मरण का अनुभव हो जाए वो कितना दुखी है, आप सोचिए। मरने से प्रत्येक मानव डरता है कि मैं मर न जाऊं, लेकिन छः महीने पहले से उन्हें उसका अनुभव हो जाता है तो छः महीने तक झूठता रहता है, रोता रहता है, हे भगवान अब मेरा ये सोधर जो इंद्र का सुख था, जो देवों का सुख था, देवांगनाएं, ये महल, ये मकान, ये सारी सेवाएं सब मुझे यहीं छोड़ के जानी पड़ेगी, मेरे साथ ये कोई जा सकते नहीं हैं। और अंत में क्या सोचता है कि हे भगवान, मैं यहाँ से मर करके माता के गर्भ के दुखों को ग्रहण न करूं। मिथ्या दृष्टि माता के गर्भ के दुखों से डरता है।
और वो इस प्रकार का निदान करता है कि हे भगवान, मैं एक इंद्रिय पर्याय में जा सकता हूँ, लेकिन माता के दुखों के गर्भ को दुखों को नहीं सहन कर सकता। तो कहाँ तो पुण्य किया था, कितना पुण्य किया होगा जब कहीं देव बना था और देव बन करके सोचता रहा, सोचता रहा और अंत में क्या बन गया? एक किंदी पर्याय में जाकर उत्पन्न हो गया। कहाँ गया? सोने चांदी के खानों में जाके उत्पन्न हो गया, हीरे पन्ने के खानों में जाके उत्पन्न हुआ, अथवा जल के अंदर स्वाति नक्षत्र के बूंद बन गया जो सीप के मुख में जाकर के मोती बन गया। और वनस्पति के अंदर गुलाब के फूल, आम के वृक्ष, इस प्रकार के जाकर के वहाँ उस एक इंद्रिय पर्याय को धारण करता है। आप सोचिए कहाँ देव था, कहाँ क्या सुख था वहाँ पर, लेकिन मरने के बाद क्या हुआ? एक इंद्रिय जैसी पर्यायों को धारण किया। इसलिए मानव को दुख से दूर रहो, सुख के साधनों को जोड़ो। दुख तो प्रत्येक मानव को आना ही आना है, क्योंकि उससे तो आप छूट ही नहीं सकते। परंतु क्योंकि इसके अंदर कितने रोग शरीर के अंदर भरे पड़े हैं, तो कोई ना कोई रोग तो हमारे इसके साथ, एक न एक रोग हमारे साथ चालू रहता है, तो वो तो दुख है ही है हमें। लेकिन इसी दुख के साधन के साथ अगर हम भगवान की आराधना, देव साध गुरु की भक्ति करेंगे तो अवश्य हमें उस सुख के साधनों को जोड़ करके स्वर्ग जाएंगे। और स्वर्ग से फिर क्या मिलेगा हमें? चक्रवर्ती जैसे महापद, बलदेव नारायण जैसे महापदों को प्राप्त करेंगे और तीसरे भाव से निर्वाण पद को प्राप्त करेंगे। भरत चक्रवर्ती जैसे स्वर्गों से आए तो चक्रवर्ती बने, छायक सम्यक दृष्टि बन करके मोक्ष, उसी भव से मोक्ष चले गए। तो अगर हमारा इतना पुण्य हो, हम छायक सम्यक को प्राप्त करें और स्वर्ग के सुखों को भोगे, बिना स्वर्ग के सुखों को भोगे बिना मोक्ष नहीं हो सकता है। चारों गतियों में इस जीव को भ्रमण करना होगा, क्योंकि निगोद से निकला है पापों के साथ से, तो पापों के भुगतान तो यहाँ स्वर्ग संसार में करना ही पड़ेगा। और ये चारों गतियां दुख का साधन है, लेकिन फिर भी जो निर्वाण जाता है वो स्वर्ग से आता है, नरक से भी आते हैं। श्रेणिक राजा, रावण, कृष्ण, ये सब क्या चीज़ है? आगे भव में निर्वाण पद को प्राप्त करने वाले हैं, लेकिन नरक में भी उनको कितना सुख मिलेगा। छह महीने पहले सोने का कोट लग जाएगा और उसके अंदर सारी मारपीट, सारा दुख सब समाप्त हो जाएगा।
तो ऐसे पुण्य के साधन से चाहे हम नरक में भी रहें तो भी सुख है, स्वर्गों में रहें तो भी सुख है। तो वहाँ के भोगों को भोग कर इस मानव जीवन को प्राप्त करें और अंत में महाव्रतों को धारण करते हुए ध्यान की साधना से, तपस्या की साधना से हम उन कर्मों की निर्जरा करके निर्वाण पद को प्राप्त करें, वही सुख है। ये संसार तो हमारा दुख का ही कारण है। इसे दुख से बचने के लिए हमें सुख के साधनों को जोड़कर मोक्ष जाने का पुरुषार्थ करें। बोले चंदा प्रभु भगवान की।
आप देख रहे हैं तीर्थंकर चैनल, जैन धर्म का उद्घोष। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Subscribe कीजिए तीर्थंकर चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को।